हाय गाइस तो यार आज Key-Value Store डिज़ाइन करने का पार्ट थ्री देखते हैं, जिसमें हम Distributed Key-Value Store देखेंगे, ठीक है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था single, uh, server Key-Value Store, उसमें क्या इश्यूज आ रहे थे, उसको सॉल्व करने के लिए हमने कहा था कि Distributed Key-Value Store बनाएंगे, ठीक है। तो Distributed Key-Value Store को डिस्ट्रीब्यूटेड हैश टेबल भी कहते हैं, और ये करता क्या है, it distribute the key value pair. जो की वैल्यू पेयर्स होते हैं ना, उसको मैनी सर्वर, उसको कई सारे सर्वर्स के अक्रॉस, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, ओके। तो यार एक चीज़ याद रखना, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम डिज़ाइन करने के लिए, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम डिज़ाइन, आपको CAP Theorem की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, ठीक है। और CAP Theorem आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, आप समझोगे आपको खुद समझ में आ जाएगा और जहन में रह जाएगा आपके, आप भूलोगे नहीं उसको, इसलिए रट्टा मारने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो देखते हैं CAP Theorem है क्या। पहले तो देख लेते हैं CAP का मतलब क्या है। C for consistency, A for availability, P for partition tolerance. नहीं समझ में आया, आगे बढ़ के देखते हैं तीनों का मतलब क्या है। सबसे पहला है कंसिस्टेंसी। तो कंसिस्टेंसी का मतलब क्या होता है, कंसिस्टेंट रहना, लाइक सेम रहना। तो सारे क्लाइंट्स को सेम डेटा दिखना चाहिए सेम टाइम पर, नो मैटर वो किस नोड से कनेक्ट करे। इसको बोलते हैं कंसिस्टेंसी। कोई भी डेटा नोड से वो कनेक्ट करे उसको ह-, सब जगह सेम डेटा सेम टाइम में दिखना चाहिए, ठीक है, क्लाइंट को। अवेलेबिलिटी मतलब ये तो नाम से ही क्लियर हो रहा है, कंसिस्टेंसी भी नाम से क्लियर हो गया था, कंसिस्टेंट है वो। अवेलेबिलिटी भी नाम से क्लियर है कि कोई भी क्लाइंट जो रिक्वेस्ट कर रहा है उसको रिस्पॉन्स मिलना चाहिए, चाहे कुछ नोड डाउन ही क्यों ना हो, हमेशा अवेलेबल रहना चाहिए, रिस्पॉन्स हमेशा देना चाहिए, ठीक है। दिस इज अवेलेबिलिटी, नाम से क्लियर हो रहा है। तीसरा है पार्टीशन टॉलरेंस। पहले समझते हैं पार्टीशन का मतलब क्या होता है। किसी दो नोड के बीच का कम्युनिकेशन अगर ब्रेक कर गया ना, उसको पार्टीशन बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल तीन नोड है, N one, N two, N three, मान लेते हैं एन थ्री डाउन हो गया, ठीक है, एन थ्री डाउन हो गया, तो इसको बोलते हैं पार्टीशन ब्रेक हो गया, मतलब सॉरी पार्टीशन हो गया। इससे क्या होगा कि एन थ्री अगर डाउन हो गया तो एन वन और एन टू एन थ्री से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे, और एन थ्री जो है वो एन वन और एन टू से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे, तो कम्युनिकेशन का ब्रेक हो गया तीनों में, ठीक है, उसको पार्टीशन बोलते हैं। टॉलरेंस मतलब कि पार्टीशन हो, पार्टीशन टॉलरेंस का मतलब हुआ कि पार्टीशन हो तब भी it should be able to operate well, आपकी सिस्टम कंटिन्यू करनी चाहिए, सही से काम करनी चाहिए, even if the partition occurs. मतलब पार्टीशन टॉलरेंस का मतलब वही हुआ कि टॉलरेंट होना चाहिए पार्टीशन के। Partition is a bad thing and your system should be tolerant to that bad thing, ठीक है। अब CAP Theorem कहता क्या है कि ऊपर जो तीन प्रॉपर्टी मैंने आपको बताया ना, consistency, availability and partition tolerance, आपको कोई एक तो सेक्रीफाइस करना ही पड़ेगा, ठीक है, ताकि आपको अदर टू प्रॉपर्टीज मिल सके। तीनों प्रॉपर्टीज इम्पॉसिबल है, आपके सिस्टम में तीनों प्रॉपर्टीज हो वो इम्पॉसिबल है, किसी एक को आपको सेक्रीफाइस करना ही पड़ेगा।
फिर रीड आउट करता हूँ। One of the three properties has to be sacrificed to support the other two properties. तीनों भाई इम्पॉसिबल है, तीनों प्रॉपर्टी हो आपके सिस्टम में, बहुत आइडियल केस है, वो नहीं पॉसिबल है, ठीक है। और आज के टाइम में क्या होता है ना, Key-Value Stores कुछ इस तरह अवेलेबल हैं। आप ऐसे बोल सकते हो कि आपको कौन सा Key-Value Store चाहिए, CP सपोर्ट करने वाला, मतलब consistency and partition tolerance support करने वाला, AP वाला Key-Value Store चाहिए, availability and partition tolerance support करने वाला, या फिर CA वाला Key-Value Store चाहिए, कंसिस्टेंसी एंड अवेलेबिलिटी सपोर्ट करने वाला Key-Value Store, ठीक है। तो ऐसे होता है, मतलब जनरली आप अपने इंटरव्यूअर से पूछ भी सकते हो कि आपको कौन किस टाइप कौन से फीचर सपोर्ट करने वाले Key-Value Store चाहिए, ठीक है। बट यार एक चीज़ ध्यान दो, जो CA है ना, इसमें पार्टीशन टॉलरेंट नहीं है आपकी सिस्टम, ठीक है। तो रियल लाइफ में ये पॉसिबल नहीं है यार, रियल लाइफ में पार्टीशन हो ही जाता है, ठीक है। यही मैं बोल रहा हूँ, नेटवर्क फेलियर इज़ अनअवॉइडेबल, वो होगा ही होगा, ठीक है। तो जो सी वाला है ना, CA सिस्टम, ठीक है, जो ये CA है ये पॉसिबल नहीं है रियल लाइफ में, तो इसको ना हम इग्नोर ही करते हैं। मतलब आपको सिस्टम को पार्टीशन टॉलरेंट होना ही पड़ेगा, क्योंकि पार्टीशन होता ही होता है, है ना। नेटवर्क फेलियर होंगे ही होंगे, सर्वर डाउन होगा ही होगा, कोई नोड डाउन होगा ही होगा, ठीक है। तो पार्टीशन टॉलरेंट तो आपको रखना पड़ेगा भैया, ठीक है। अब एग्जाम्पल से समझते हैं सारी चीज़ें, एग्जाम्पल से ज़्यादा क्लियर होगा कि ये सब है क्या। पहला देखते हैं Distributed सिस्टम्स में डेटा आपको तो पता ही है कि यूज रिप्लिकेट करते हैं मल्टीपल टाइम्स हम लोग, है ना। मैंने आपको पढ़ाया भी था, रेप्लिका नोड्स बनाते थे डेटाबेस का प्रीवियस वीडियोस में, तो रेप्लिकेट करते हैं मल्टीपल टाइम्स डेटा को। तो अज्यूम करके चलो कि हमारे पास तीन रेप्लिका नोड्स हैं, हमने अपने डेटा को तीन रेप्लिका नोड्स में डिस्ट्रीब्यूट कर लिया, node one, node two, node three, वो कुछ ऐसा दिख रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि आइडियल सिचुएशन क्या होगा, एकदम बेस्ट सिचुएशन, एकदम सप जैसा सपना होता है ना, ड्रीमी सिचुएशन, वो क्या होगा कि भाई नेटवर्क पार्टीशन नहीं हुआ, मान लो हुआ ही नहीं नेटवर्क पार्टीशन, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि डेटा मान लो अगर एन वन में मैंने राइट किया तो वो आराम से रेप्लिकेट कर देंगे हम एन टू में भी और एन थ्री में, एन थ्री में भी। तो जो डेटा एन वन में है वो एन टू में भी है और एन थ्री में भी है। कंसिस्टेंसी एकदम अवेलेबल, सॉरी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट, ठीक है। और कोई सर्वर डाउन भी नहीं हुआ, ठीक है। तो आपको कंसिस्टेंसी और अवेलेबिलिटी भी मिल गया और पार्टीशन हुआ ही नहीं तो पार्टीशन भी नहीं हुआ, सॉरी कंसिस्टेंसी और अवेलेबिलिटी अचीव हो गया और पार्टीशन भी नहीं हुआ। तो देख रहे हो आपको तीनों प्रॉपर्टी मिल गए कि पार्टीशन टॉलरेंट भी है, कंसिस्टेंसी भी है, अवेलेबिलिटी भी है।
ठीक है, इसका स्पेलिंग यहाँ रॉन्ग है, इग्नोर मारो। ठीक है, तो ये बहुत आइडियल सिचुएशन है यार, it is too good to be true, ये सपना है, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, तो अब हम रियल वर्ल्ड डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम्स की बात करते हैं। तो यार देखो, मैंने पहले ही बताया था कि पार्टीशन अवॉइड नहीं कर सकते, वो होगा ही होगा। ठीक है, भाई पार्टीशन टॉलरेंस तो रखना ही पड़ेगा आपको अपनी सिस्टम को। तो आपने पी तो चूज़ कर लिया कि आपकी सिस्टम में पी तो रखना ही रखना है। अब आपको सी चूज़ करना है या ए चूज़ करना है, वो आप पर है। सी बोले तो कंसिस्टेंसी, ए बोले तो अवेलेबिलिटी। ठीक है, पी तो रखना ही पड़ेगा, सी और ए में हम चूज़ करेंगे। तो कुछ ऐसा है हमारा example, N one N two N three, मान लेते हैं एन थ्री जो है वो डाउन हो गया। अब देखो एन थ्री अगर डाउन हो गया तो ये कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा एन वन और एन टू से। ठीक है, और मान लो कोई क्लाइंट है वो एन वन और एन टू में, एन वन या एन टू में डेटा लिखता है, मान लो राइट करता है, तो जो भी डेटा लिखा वो प्रोपेगेट नहीं कर पाएगा राइट एन थ्री में, क्योंकि कम्युनिकेशन बंद हो चुकी है एन थ्री से, क्योंकि एन थ्री डाउन है। ठीक है, या फिर मान लो कोई क्लाइंट एन थ्री पे राइट कर दिया, तो जो एन थ्री पे जो राइट किया ना वो एन वन और एन टू में प्रोपेगेट नहीं कर पाएगा क्योंकि कम्युनिकेशन अभी बंद है। तो इसका, इससे प्रॉब्लम क्या होगी कि एन वन और एन टू में स्टेल डेटा रह जाएगा। वही मैंने यहाँ लिखा है, अगर क्लाइंट जो है राइट करता है एन थ्री में तो it won't propagate to N one and N two, तो स्टेल डेटा रह जाएगा एन वन और एन टू में। ठीक है, तो ये भी प्रॉब्लम है। तो अब मैंने क्या बोला कि मैंने पी तो चूज़ कर लिया, मुझे सी और ए में चूज़ करना है, कंसिस्टेंसी या अवेलेबिलिटी। तो मान लेते हैं मैंने कंसिस्टेंसी चुना। कंसिस्टेंसी चुना मतलब आप चाह रहे हो कि सारे नोड्स में डेटा सेम रहे। ठीक है, आपको कंसिस्टेंसी चाहिए। तो पता है आप क्या करोगे, आप सारे राइट ऑपरेशंस को ब्लॉक मार दोगे on N one and N two, क्योंकि मान लो एन वन और एन टू में अगर आपने राइट ऑपरेशन ब्लॉक नहीं किया तो उसमें लिखाने लगेगा, राइट ऑपरेशन होने लगेंगे और एन थ्री में स्टेल डेटा रह जाएगा। ठीक है, तो कंसिस्टेंसी तो नहीं बनी, मतलब सॉरी, कंसिस्टेंसी तो ब्रेक हो जाएगी, है ना, सब में अलग अलग डेटा रह जाएगा, स्टेल डेटा रह जाएगा। तो आप क्या करोगे, राइट ऑपरेशंस को ब्लॉक कर दोगे। अब ब्लॉक कर दिया आपने राइट ऑपरेशन तो सिस्टम अनअवेलेबल हो गई, ये मैं कह रहा हूँ यहाँ पर। इसका मतलब क्या हुआ कि आपने अवेलेबिलिटी को सैक्रिफाइस कर दिया और किसको चुन लिया, कंसिस्टेंसी को चुन लिया। तो ये आपका CP सिस्टम है। ठीक है, तो आप सोचते हो यार ऐसा कौन करेगा, कौन इतना दुष्ट इंसान है जो ऐसा करेगा, बट यार बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है, बैंकिंग सिस्टम। हमेशा आपको up to date balance info चाहिए होती है जब भी आप अपने बैलेंस चेक करते हो तो, है ना। मान लो आपके पास 500 थे, आपने 500 रुपये और डाले और अब मान लो आप चेक करते हो बैलेंस तो आपको अभी भी पाँच ही सौ दिख रहे हैं मान लो, तो टेंशन होगी ना आपको। इसीलिए बैंकिंग वालों के लिए कंसिस्टेंसी भाई सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, आपको वो करेक्ट डेटा ही बैलेंस शो करना चाहते हैं हमेशा, ठीक है, क्योंकि आप भी डर जाओगे यार मेरे पैसे कहाँ गए, रोने लगोगे फिर, ठीक है। तो अगर इनकन्सिस्टेंसी होती है ना बैंकिंग सिस्टम्स में, तो वो रिटर्न, वो एरर रिटर्न कर देते हैं तब तक जब तक उनका प्रॉब्लम सॉल्व ना हो जाए, रिजॉल्व ना हो जाए पार्टीशन, ठीक है। तो आप देखना कई बार ऐसा होता है, अगर आप फेच करोगे ना अपना बैलेंस, बैलेंस इन्फॉर्मेशन, कई बार अगर मान लो उनका सर्वर डाउन होता है तो वो रिटर्न एरर रिटर्न कर देते हैं कि please try again later, server not working right now, ऐसे करके, ठीक है। वो स्टेल डेटा नहीं शो करेंगे आपको, उनके लिए कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब दूसरा है कि मान लो आपने अवेलेबिलिटी चूज़ कर लिया, ठीक है, इसका मतलब आपने अवेलेबिलिटी चूज़ कर लिया तो हुआ क्या कि एन वन और एन टू अवेलेबल है, अभी आपने अवेलेबल रख दिया कि लोग उसमें राइट कर सकते हैं, वहाँ से रीड भी कर सकते हैं। तो क्या होगा, सिस्टम रीड ऑपरेशन एक्सेप्ट करने लगेगा और उसको स्टेल डेटा भी मिलने लगेगा, ठीक है। जितने भी राइट ऑपरेशंस होंगे वो एन वन और एन टू में होंगे, ठीक है, और, और एन वन और एन टू में होंगे, और एन थ्री में तो सिंक होगा नहीं क्योंकि अभी तो एन थ्री डाउन है, तो बाद में सिंक करेंगे जब रिजॉल्व हो जाएगा इशू, ठीक है। और आप, अ, अन-, मान लो किसी क्लाइंट ने रिक्वेस्ट कर दिया एन थ्री में, तो उसे स्टेल डेटा मिलेगी क्योंकि एन वन और एन टू में राइट हो रहा है मान लो, अ, लेटेस्ट लेटेस्ट डेटा, तो एन थ्री में तो राइट होगा नहीं, सॉरी एन वन और एन टू में राइट हुआ तो एन थ्री में तो प्रोपेगेट होगा नहीं, एन थ्री में अभी भी स्टेल डेटा पड़ा होगा, ठीक है। तो वो तब होगा रिजॉल्व सिंक जब एन थ्री में प्रोपेगेट तब होगा जब वो प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो आपने देखो कंसिस्टेंसी को आपने सेक्रीफाइस कर दिया, ठीक है, और आपने चूज़ किसको किया, अवेलेबिलिटी को। तो ये आपका, सॉरी ये आपका हो गया अवेलेबिलिटी पार्टीशन टॉलरेंस, आपका ये AP सिस्टम हो गया, ठीक है। और मैंने कहा था कि CA तो पॉसिबल नहीं है रियल लाइफ में, तो उसको चूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये देखो कि CAP Theorem का कौन सा कॉम्बो आपको यूज़ करना है ना, CA, CP या AC जो भी है, आपके नीड के हिसाब से वो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है Distributed Key-Value Store बनाने के लिए, ठीक है। आपको डिसाइड करना होगा कि कौन सा, अ, आपको चूज़ करना है कॉम्बो CAP Theorem का, ठीक है। इसीलिए ये चीज़ हमेशा डिस्कस करते हैं इंटरव्यूअर से, उनसे पूछो या तो उनसे डिस्कस करो कि what kind of Distributed Key-Value Store you will need, will it be a C P, C P systems, will it be AP systems, will it be CA systems, ठीक है। आइडियली CA तो पॉसिबल नहीं है, पार्टीशन होता ही होता है रियल लाइफ में, but still you can ask him, ask your interviewer, ठीक है, they will be able to answer और हेल्प you out, ठीक है। चलो इसके आगे का अब हम देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you guys, thank you, bye bye.